कुछ नंबर्स की बात करते हैं। तीसरी तिमाही में canara bank के नंबर्स ठीक ठाक रहे हैं। इस दौरान बैंक का मुनाफा 27 परसेंट तो ब्याज से कमाई यानी एनआईआई करीब 10 परसेंट बढ़े हैं। हालाँकि ब्याज से कमाई में एक इनकम टैक्स रिफंड का भी हाथ रहा है। एनआईएम बिना बदलाव के यानी मार्जिन 3.2 परसेंट पर रहे हैं। इस बार के नंबर्स और आगे की चर्चा के लिए हमारे साथ canara bank के ED AshokChandra जुड़ गए हैं। चंद्रा साहब, गुड मॉर्निंग। सबसे पहले तो हमारे साथ जुड़ने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। आजकल सबसे ज़्यादा चर्चा हो रही है नेट इंटरेस्ट मार्जिन की, क्योंकि हर बैंक में ये प्रेशर दिख रहा है। आपका margin quarter on quarter stable रहा है, इसका क्या कारण रहा और यहाँ पर अब आगे के लिए क्या आउटलुक है?
आ, हमने अपने एडवांसेस को बहुत ही जुडिशियली यूज किया है। जैसे हमने आपने देखा होगा RAM sector and corporate sector के बीच में जो हमारा मिक्स था, तो सितंबर में हमारा अराउंड 54 परसेंट रैम का कंट्रीब्यूशन था, जिसको हमने अभी बढ़ाकर रैम को 56 परसेंट किया है एंड कॉर्पोरेट को हमने 44 परसेंट किया है, क्योंकि हमारा मानना है और हमने देखा भी है कि रैम के थ्रू जो यील्ड आता है वो काफी अच्छा है। रैम के भीतर भी अगर हम देखें तो रिटेल एंड एमएसएमई का कंट्रीब्यूशन यील्ड ऑन एडवांसेस में काफी ज्यादा है। तो हमने काफी फोकस दिया है एमएसएमई को बढ़ाने के लिए एंड रिटेल सेक्टर को बढ़ाने के लिए। और आफ्टर ए लॉन्ग टाइम आप देखेंगे कि एमएसएमई में जो इस क्वार्टर का जो ग्रोथ हुआ है वो वन टाइम हाई है। पिछले कितने क्वार्टर्स का आप अगर पिछला परफॉर्मेंस देखेंगे तो ऑलमोस्ट डबल डिजिट ग्रोथ हमने एमएसएमई सेक्टर में किया है, जिसका इंपैक्ट हमें यील्ड ऑन एडवांसेस पे पड़ा है और फाइनली वो हमें नीम पे उसका इंपैक्ट आया है। और कॉस्ट ऑफ डिपॉजिट बढ़ने के बावजूद हम अपने नीम को मेंटेन कर पाए हैं और 3.02 जो गाइडेंस हमने पहले भी दिया था दैट 2.9 से 3 के बीच में रहेगा, बट हमने 3.02 पे नीम को मेंटेन किया है। और आने वाले समय में भी हमारा एक्सपेक्टेशन है कि 2.9 से 3 के बीच में हम अपने नीम को मेंटेन कर पाएँगे।
अच्छा, ये ठीक है, निम की बात समझ में आ गई, लेकिन आपको जो डिपॉजिट और एडवांसेस का ग्रोथ गाइडेंस है वो इंडस्ट्री से थोड़ा नीचे है। आ, इसका क्या कारण है? एफ वाई ट्वेंटी फोर में आप डिपॉजिट में साढ़े आठ परसेंट और लोन ग्रोथ में साढ़े दस परसेंट का गाइडेंस दे रहे हैं।
जी सर, अगर हमारा आप पूरे साल का गाइडेंस देखेंगे तो हमने जो एडवांसेस का जो ग्रोथ का जो गाइडेंस दिया था वो 10.5 का गाइडेंस दिया था और उसके ऊपर अगर हमारा परफॉर्मेंस देखेंगे तो 11.69 परसेंट का हमारा परफॉर्मेंस है। इसके भीतर भी अगर आप देखें तो हमारा रैम सेक्टर का जो ग्रोथ हुआ है वो 14.56 परसेंट का ग्रोथ हुआ है। इट इज पिछले कितने क्वार्टर्स का अगर आप देखें तो ये एक हाईएस्ट ग्रोथ है। आपका ऑब्जर्वेशन जो है वो सही है, जो कॉर्पोरेट सेक्टर में हमने थोड़ा अपने लोन बुक को श्रिंक किया है, जो आपको मालूम है कि एनबीएफसी के ऊपर जो आरबीआई की जो गाइडलाइंस आई थी, रेगुलेटरी रिक्वायरमेंट जो आया था, तो उसके अंतर्गत हमने सारे एनबीएफसी के जो पोर्टफोलियो है उसको रिजिग किया और जो सीआरएआर के कारण आरडब्ल्यूए का जो ग्रोथ आरबीआई के डायरेक्शंस के कारण हुआ था, तो उसको हमने अपने सारे एनबीएफसी को ट्राई किया पास ऑन करने के लिए। जो बर्डन है बैंक और एनबीएफसी दोनों उसको ये करें, बर्डन को शेयर करें, तो उसमें मोस्ट ऑफ द हमारे एनबीएफसी हैं अराउंड 95% को हमने पास ऑन किया। कुछ सेक्टर्स थे, कुछ ऐसे यूनिट्स थे जहां पे ये डिफिकल्टी हुई उनको बिकॉज ऑफ उनकी जो कॉर्पोरेट पॉलिसी थी, तो उसके कारण हमारा एनबीएफसी में ग्रोथ जो है वो कम हुआ है। आप देखेंगे one lakh forty three thousand crore का हमारा पोर्टफोलियो था। लोन बुक जैसे पहले ग्रो हो रहा था वैसे ही हो रहा है और हम आगे भी ऐसा हमारा विचार है और हम ऐसा मानते हैं कि आगे भी हमारा अराउंड 11 टू 12 परसेंट का ग्रोथ निश्चित ही पूरे लोन बुक में होगा।
ओके, अच्छा सर, ये आपने जो अभी 2.9 परसेंट के एनआईएम्स की कल्पना करी अशोक जी, मतलब क्या लग रहा है? आई मीन जो कॉस्ट ऑफ डिपॉजिट्स है लगभग अगले दो क्वार्टर्स में by the end of this fiscal और by I think the first quarter of next fiscal, कितनी बढ़ने की आई थिंक आशंका लग रही है आपको इसमें? अशोक जी मेरे को सुन पा रहे हैं आप? नहीं।
एक बार अशोक जी मुझे सुन पा रहे हैं आप?
जी जी बिल्कुल सर।
ओके अशोक जी, मैं एक बार आई थिंक वीरू के कुछ ऑडियो में इशू आ रहा है, उसको मैं सॉल्व कराता हूँ, लेकिन मैं उससे पहले एक चीज़, सॉरी आपने रैम दो बार यूज़ किया, ये हमारी रिटेल ऑडियंस के लिए रैम का क्या मतलब हुआ? रिटेल एग्री एंड एमएसएमई या रूरल एग्री एंड एमएसएमई, क्या क्या हुआ? एक बार अगर एक्सप्लेन कर दें तो। कर दें तो।
ये सर रिटेल है, एग्री है और एमएसएमई है, ये तीन सेक्टर आते हैं रैम में सर।
रिटेल, एग्री और एमएसएमई, देखिए ये क्योंकि थोड़ा सा हमारी ऑडियंस पूरी हिंदी की है तो इसके लिए एक बार सोचा कि उसको एक्सप्लेन कर दिया जाए। ओके, आई थिंक थोड़ा इशू आ रहा है यहाँ पर इस समय अशोक जी, तो अगर आप मुझे सुन पा रहे हैं तो इस कन्वर्सेशन को हमको यहीं ख़त्म करना पड़ेगा, थोड़ा ऑडियो का इशू है, लेकिन बहुत बहुत शुक्रिया आज हमारे साथ जुड़ने के लिए और आपको ऑल द बेस्ट पूरे साल के लिए।